JAMSHEDPUR के सोनारी में लूट के आरोप में तीन साल से फरार चल रहे आरोपी रंजीत सिंह के सिदगोड़ा स्थित आवास में गुरुवार को पुलिस ने ढोल नगाड़ों के साथ इश्तिहार चस्पा किया। इस दौरान पुलिस ने आरोपी के भाई को 28 जुलाई तक न्यायालय में प्रस्तुत होने की हिदायत भी दी। तय तिथि तक न्यायालय में प्रस्तुत नहीं होने पर आरोपी के घर की कुर्की जब्ती की जाएगी। सोनारी ईस्ट लेआउट स्थित कंचन दास की दुकान में 25 अप्रैल 2019 को लूट की घटना घटी थी। इस मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को अभियुक्त बनाया था। मामले में चंदन साव, छोटू निषाद के खिलाफ न्यायालय में चार्जशीट दाखिल कर दी गई, जबकि रंजीत सिंह फरार चल रहा है। वहीं इस मामले में एक अन्य आरोपी भी शामिल है, जिसकी पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। इस मामले में अनुसंधानकर्ता वारिस हुसैन कर रहे हैं। मामले में पुलिस ने रंजीत सिंह के सिदगोड़ा ग्वाला बस्ती स्थित आवास में इश्तेहार चस्पा किया है।
2019 का घटना है, सोनारी स्थित ईस्ट लेआउट का। वहाँ एक दुकान से लूटपाट की घटना को अंजाम दिया गया था। उसमें तीन एक्यूज, चार एक्यूज था बाकायदा। उसमें दो के खिलाफ चार्जशीट हो गया है, चंदन साव और छोटू निषाद, ये तीसरा अभियुक्त है। माननीय न्यायालय से वारंट भी निर्गत हुआ था और इश्तेहार के लिए प्रे किया है। नाम है अभियुक्त का रंजीत सिंह, बाप का नाम है अरुण सिंह।
कब तक इनको पेश होने बोला गया है?
माननीय न्यायालय से इनका दिनांक 28 सात तक 2022 को इनको समय मिला है, तब तक ही न्यायालय में सरेंडर कर लें।
JAMSHEDPUR से News Wing के लिए गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।